डियर लरणर्स आज हम लोग ॡिसकस करेंगे मेटाफिजिकल पोएट जान डन की एक फेमस पोयम दस सन्राइजिंग को जो की 1633 में पबलिस हुई थी दस सन्राइजिंग एक मेटाफिजिकल पोयम है मेटाफिजिकल मतलब मैं आपको बता दूँ मेटा मतलब बियांड और फीजिकल मतलब वर्ल्ड अर्थार्थ ऐसी बातें जो दुनिया से अलग हो भौतिकता से परे हो उसे मेटा फीजिकल कहते हैं इस पोयम में पोएट सूर्य की प्रेज करने के बजाए फटकार लगाता है सूरे को सजेशन देता है कि सूरे को क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए तुम चले बिना समय गाओ है आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिजी ब्यस्त ओल्ड फुल बूढ़े मुर्ख अन्रूली सन अन्यंतरित सन अथार जिसपे कंट्रोल ना हो वाई डज दाव दस तुम ऐसा क्यों करते हो थ्रो विंडोज खिडिकियों के द्वारा और थ्रो कटेंस परदों के द्वारा काला नस हमें बुलाते हो और थार्थ हमें डिश्टर्व करते हो बूढे मुर्ख अन्यंत्रित सुर्य तुम हमें खिडकियों और परदों के माध्यम से क्यों डिश्टर्ब करते हो आखिर तुम्हें ऐसा करने से क्या मिलता है जो कि तुम ऐसा करते हो मश्ट्टू दाइ मोसंस क्या तुम्हारी गती के अनुसार लभर्स सीजन रन लभर्स को अपनी रूटीन बनानी होगी अर्थार क्या तुम ये चाहते हो कि अब हम लभर्स को तुम्हारे अनुसार चलना होगा ससी, पेडांटिक, रेच और इन तीन सब्दों में सुरज को फट कारता है पोएट कहता है ससी, अर्था धीट, पेडांटिक, रुढ़िवादी, रेच, नीच, गो, जाओ, चाइड और डाटो उन्हें लेट इस्कूल बाइज, जो बच्चे इस्कूल के लिए लेट हो रहे हैं और उन लर्नर्स को डाटो जिन्हें कुछ नया सीखना है सार अप्रेंटिसेज मने, जिन्हें अप्रेंटिस पर जाना है, अर्थार्थ कुछ नया सीखने जाना है गो, जाओ, टेल कोर्ट्स हट्समेन और धरबारियों को बताओ, देट द किंग विल राइड, कि राजा आज सीकार पर जाएंगे काल, बताओ, कॉंट्रियेंट्स किसानों को, टु हारवेट्स आफिसेज, कि उन्हें फसल काटना है लब आलाइक, प्यार बाकी साब की तरह नहीं है, क्योंकि नो सीजन नोज यह सीजन नहीं जानता है, नार क्लाइमेट, नहीं क्लाइमेट जानता है, नार हावर्स, डेज मन्त, नहीं घंटा जानता है, न दिन न महीना, which are the rags of time, यह सभी के time के टुकडे हैं, और प्रेम इन टुकडों का महताज नहीं होता, इनके अधिन नहीं होता, कभी last line में यह बताना चाहता है, कि प्यार सबसे अलग होता है, इस्कूल जाने का वक्त होता है, फसल काटने का भी एक वक्त होता है, सही समय होता है, लेकिन प्यार का कोई ही समय नहीं होता है, क्योंकि यह scheduled नहीं होता, thy beams, तुम्हारी किरडे, so reverend, इतनी महान, and strong, और strong है, why shouldst thou think, तुम्हे ऐसा क्यों लगता है, अर्थार तुम्हे ऐसा क्यों लगता है, कि तुम्हारी किरडे इतनी महान, और strong है, I could eclipse, मैं तुम्हे प्रभाव हिन कर सकता हूँ, and clouded them, और कमजोर कर सकता हूँ, with having, पलक जपका के, अर्थार्थ मैं अपनी आखे बंद कर लूँगा, जिससे तुम्हारा मेरे उपर कोई असर नहीं पड़ेगा, But that I would, लेकिन आयसा करके, not lose her sight, मैं उस पर से अपनी नजरे नहीं हटा सकता, अर्थार्थ अपनी बिलबेट से नजरे नहीं हटा सकता, so long, ज्यादा समय तक, If her eyes, यदि उसकी आखे, have not blinded thine, यदि तुम्हें अंधा ना कर दे, तब कहना, अर्थार्थ पोईट कहता है कि उसके बिलबेट की आखो में इतना आकरसण है, जिसके आगे सुरी, कुछ भी नहीं है, Look, देखो, and tomorrow late, और कल देर से आना, tell me, और मुझे बताना, Whether both Indians, अर्थार्थ दोनों इंडिज के East और West, Spice and Mine, Masale और Mine, Be, वही है, Where thou left them, जहां तुमने उन्हें छोड़ा था, Are lie here with me, या मेरे साथ बिश्टर पर लेटे हैं, अर्थार्थ देखो, कल लेट से आना, और मुझे बताना, कि जहां तुमने दोनों इंडिज, West और West, के Spice और Mine को छोड़ा था, वे वहीं पर हैं, या मेरे साथ बिश्टर पर लेटे हैं, Ask for those kings, उन राजाओं से पूछना, Whom thou saw yesterday, जिसको तुमने कल देखा था, And thou salt here, या जिन के बारे में तुमने सुना है, तो तुम्हें पता चलेगा, All here in one bed ले, पूरे संसार का यस, और सब कुछ मेरी प्रेमिक्या के रूप में, बेट पर लेटा हुआ है, इस लाइन के माध्यम से पूएट बताना चाहता है, कि संसार का सारा सौंदर प्रेमिक्या में समाहित और केंदरित है, इस इस्टेंजा में पूएट कहता है, सी, अर्थार्थ मेरी प्रेमिक्या, All states सभी state है, और सभी राज्यों का, राजकुमार मैं हूँ, अर्थार्थ उस पर सिर्फ मेरा हक है, नथिंग एल्स इज, इसके अलावा कुछ नहीं, प्रिंसेज डू, राजकुमार कारे करते हैं, बट प्ले अस, लेकिन वो भी कापी करते हैं, हम लोग के प्यार करने के तरीकों को, कमपेर टू दिस, यदि प्रेमिका से तुलना करें, आल आनर्स मिमीक, तो सभी सम्मान दिखावटी हैं, उसके आगे, आल वेल्थ सभी धन, एलकमी, जूते हैं, अर्थार्थ पोएट ये कहना चाहता है, कि पोएट के बिलवेट के सामने, धन और प्रसिदी कुछ भी नही है, नथिन है, दाउसन आठ हाफ एज हैपी, सुरे, तुम आधे ही खुस हो, एज वी, जितना हम खुस हैं, उसकी तुलना में तुम आधे ही खुस हो, क्यों? क्योंकि, वी इन देट दा वर्ड, कन्ट्रेक्टेट दस, क्योंकि सारा संसार हमारे में समा गया है, पोईट सूरे से कहता है कि जितना लभर्स खुस हैं उससे तुम्हारी खुसी आधी ही है क्यों आधी है क्योंकि पूरा संसार लभर में समा गया है दाइन एज आस्क्स इज तुम्हारी उम्र हो गई है आराम करने की एंड सिंस दाइड ड्यूटी भी लेकिन तुम्हारी ड्यूटी भी है की तु वार्म दा वर्ड संसार को गर्म करना गर्म रखना जो कि तुम हम लोगों को गर्म करके अपनी ड्यूटी पूरा करते हो पूएट संसे कहता है कि साइन हियर टू अस तुम यहां चमको हम लोगों के पास और जिसका मतलब होगा कि तुम सब जगह हो ऐसा क्यों कहता है क्योंकि पूएट कहता है कि जो संसार का सारा केंद्र है वो हम लोगों में ही समाहित है पूरा संसार हम लोगों के बेट तक ही समाहित है अर्थार्थ, हम लोगों के बिना संसार का उत्थान पॉसिबल नहीं है उन्नती संभव नहीं है दिस बेड दाई सेंटर इस यह बेड तुम्हारा सेंटर है केंद्र है दिज वाल्स दाई स्पिर और यह दिवारे तुम्हारी कच्छा है अर्थार्थ पोएट कहना चाता है कि यदि तुम हम लोगों के ही चारो तरफ चक्कर लगाओगे तो तुम्हें पूरे संसार के चक्कर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि पूरा संसार हम में ही समाया हुआ है तो मैं आसा करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर बिल्कुल नया चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो धन्यवाद दोस्तों